आज कहीं ना कहीं purnia में AADIWASI SAMAJ सुरक्षित नहीं है, AADIWASI SAMAJ लुप्त हो रही है, लुप्त होने के कगार पे पहुंच गई है। कहीं ना कहीं bihar सरकार को इस पे जांच करने की आवश्यकता है।
एक बिट्टू सिंह नाम का व्यक्ति को आ, लेसी में वो लड़का कह रहा है सचिन भगत कि उनको ठंडा कर दिए। तो ठंडा शब्द एक होता है कि मार के जला के राख ठंडा कर दिए हैं कि कोल्ड स्टोर में रखे हैं बर्फ में।
ये गरीबों का मसीहा है। सोचने वाली बात है कि हजारों गरीबों का मसीहा आज अपने जान के लिए, जान के लिए भीख मांग रहा है।
अभी तो ऑडियो वायरल है या हमारी हत्या की साजिश कर चुकी है।
और इनके पास हजारों बेटा है आज के डेट में, लेकिन आज इनको जान से मारने की धमकी मिल रही है। ये गुहार लगा रहे हैं सरकार से कि इनको सुरक्षा दी जाए। आदिवासियों को भगा दिया जाता है, मार दिया जाता है, उनको डराया जाता है और कहीं ना कहीं राजस्व का नुकसान तो होता ही है और उसके बाद सीओ की कितनी मिली भगत है।
ये ऑडियो में साफ साफ बोला जा रहा है कि हमको सभी से बात हो गया है, सभी से बात हो गया तो किससे? तो जितेंद्र यादव जो मेयर पति है, इसका मंत्री लेसी सिंह का भी नाम उसमें बोला जा रहा है, प्रताप सिंह का भी नाम बोला जा रहा है, पंकज सिंह का भी नाम बोला जा रहा है, बहुत। और क्या कहता है आदिवासी का जमीन बेईमानी करके आपका सीओ बैठकर जमाबंदी खोल देते हैं और ये झमेला लगाते हैं।
नीतीश कुमार जी, आपको आदिवासी को संरक्षण देना ही होगा, इनकी सुरक्षा की जिम्मेवारी भी आपकी ही बनती है, क्योंकि आप मुखिया हैं।
नमस्कार, मैं विकास सिंह और आप देख रहे हैं deswanews। इस वक्त deswanews की टीम purnia में है और purnia में आज हम एक खास जगह पर आ पहुंचे हैं। जी हां, इस वक्त हम कप्तान पारा में हैं और इस पारा में खास एक आदिवासी टोला बसता है जिसके संस्थापक आदिवासी कल्याण समिति के संस्थापक अशोक ठाकुर रहते हैं और अब अशोक ठाकुर की जान पर बन आई है और जान पर बन आने का एक अहम वजह है क्योंकि इन्होंने खुद bihar सरकार को एक बड़ी चुनौती दे दी है, जिसके बाद bihar सरकार के ओर से तमाम इनको धमकियां दिया जा रहा है। ये अशोक ठाकुर का कहना है। कुछ इनके पास ऐसे वायरल वीडियो भी हैं जिसमें बड़े-बड़े bihar सरकार के मंत्री का नाम भी सामने आ रहा है। तो इस वक्त आप देख सकते हैं कि हमारे deswanews की ब्रांड एम्बेसडर babita mishra रूबरू मिसेस इंडिया, वो भी यहाँ पर मौजूद है। हम सीधा उन्हीं के पास चलेंगे और जानने का कोशिश करेंगे कि क्या है पूरा मामला और अशोक ठाकुर के जान पर क्यों बन आई है और आज जब अशोक ठाकुर deswanews से क्या उम्मीद रखे हैं और क्या गुहार लगा रहे हैं।
जैसे कि आप देख सकते हैं, अभी हम आदिवासी कल्याण समिति में हैं और ये अशोक ठाकुर हैं। ये गरीबों का मसीहा है। सोचने वाली बात है कि हजारों गरीबों का मसीहा आज अपने जान के लिए, जान के लिए भीख मांग रहा है। वजह क्या है? कुछ अपराधी तत्व, कुछ जमीन का दलाल, कुछ जमीन के लोभी, जिसकी नज़र गिद्ध के तरह इनके जमीन पे है, इनको मारने की धमकी दी जा रही है। बात करते हैं हम इनसे कि क्या इनको धमकी मिली है और क्या वजह है। इनसे जानते हैं जो आज ये सदमे में है, क्योंकि ये 7 बेटी के बाप हैं, 7 बेटी के बाप, और इनके पास हजारों बेटा है आज के डेट में, लेकिन आज इनको जान से मारने की धमकी मिल रही है। ये गुहार लगा रहे हैं सरकार से कि इनको सुरक्षा दी जाए। आइए हम पूछें। बताइए अशोक जी,
सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूँ, हमारे ऑफिस में आए, कार्यालय में आए और हमको आशा और विश्वास बना कि, कि आप कुछ न कुछ सहयोग कीजिएगा और मेरे लिए कुछ न कुछ तो आप ज़रूर सोचिएगा।
आपकी आंखों में आंसू देख रहे हैं,
इसलिए कि हमारा हत्या नहीं होगा मैम, हत्या होगा दबे कुचले का, आदिवासी का, गरीब का, जिसको हम सुनते हैं, रास्ता दिखाते हैं और न्याय देने और दिलाने का काम करते हैं। और हम माननीय लोकप्रिय प्रधानमंत्री जी का हमने 2014 में उनकी एक भाषण में सुना था कि भ्रष्टाचार का खिलाफ कीजिए, और मैं सभी जनता से अपील करता हूं कि आप भ्रष्टाचार में खिलाफ कीजिए और हमको सहयोग कीजिए, मैं इस पर कार्रवाई करूंगा। तो हमको अच्छा लगा प्रधानमंत्री जी का बात, तो हम भी सोचे कि चलो हमारा देश और समाज भ्रष्टाचार में घिरा हुआ है, तो सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का जड़ क्या है, इसकी मैं अध्ययन किया। तो हमको सबसे ज़्यादा पकड़ाया कि हर एक इंसान घर में किसी तरह से रह लेते हैं, खा लेते हैं, भूखे रह भी जो भी है, लेकिन उसके लिए सोने के लिए घर चाहिए। जो कि सोता है तो उसको सुबह जो है पता चलता है कि माफिया मार के भगा देगा या सरकार तोड़ देगी। तो इस चीज़ पर जब हमने अध्ययन किया ज़मीन पर, तो ज़मीन में सारा पकड़ा हूँ कि राजस्व विभाग का सारा सड़ी गलती है, और उस गलती का पर्दाफाश किया ज़मीन महा घोटाला का, जो purnia जिला से ही सर्वे हुआ है। सबसे पहला सर्वे अगर भारत में हुआ है तो वो purnia जिला से हुआ है, यहीं से पूरा संपूर्ण भारत में सर्वे हुआ है। वो जो रजिस्टर पंजी टू का जो सर्वे करवाए हैं, आर एस सर्वे, एम एस सर्वे, इनका मिलान नहीं है, आधार नहीं है सरकार के पास। हमने चुनौती दिया कि आप दी, लिखित चुनौती दिया जिस जिसमें कि प्राइम मिनिस्टर खुद मोदी जी आदेश किए कि सीबीआई जांच कराई जाए, अशोक ठाकुर का जो मामला है उस पर सीबीआई जांच कराई जाए और purnia डिस्ट्रिक्ट का जांच होनी चाहिए।
आपने चुनौती दी, कहाँ दी?
वो आदेश दिए, हम आपको कॉपी दे देंगे मैम। हमने सारा जगह लिख के दिया, यहाँ तक कि मैं, अ, सुप्रीम कोर्ट में पीआईएल दाखिल किया मैं इन लोगों के खिलाफ, bihar सरकार के खिलाफ, कि आपका जितना भी अभी bihar में मार काट दंगा फसाद हो रहा है वो सबसे पहला जड़ है आपकी संपत्ति ज़मीन। और ज़मीन में इतना बड़ा भ्रष्टाचार है कि आदमी एक दिन में रातों रात चाहता है कि मैं रॉबर्ट वाड्रा बन जाऊं। मैं इतनी बड़ी बात बोल रहा हूं मैम।
बिल्कुल, कहीं ना कहीं bihar में आज भी ज़मीन के लिए मर्डर हो जाता है। ज़मीन के लिए जो ज़मीन के गुंडे होते हैं वो जबरन आदिवासियों को भगा दिया जाता है, मार दिया जाता है, उनको डराया जाता है और कहीं ना कहीं राजस्व का नुकसान तो होता ही है और उसके बाद सीओ की कितनी मिली भगत है ये भी तय करनी होगी सरकार को। सरकार कहती है आज भी, आज भी जमीन की समस्याएं सबसे ज़्यादा है। अगर आज भी मर्डर होता है तो सिर्फ जमीन के लिए। जो आज ये भुगत रहे हैं, इन, इनसे सुनते हैं कि ये क्यों भुगत रहे हैं, इनको कितनी तकलीफ दी जा रही है भूमि माफियाओं के द्वारा।
जी, बहुत तकलीफ दिया जा रहा है, यहाँ तक कि शासन प्रशासन हमारे नहीं सुनते हैं, इसलिए कि उनका भी जो है भ्रष्टाचार पर जो कमाई होता था आज हम जागरूक कर दिए हैं, उनको हो नहीं रहा है। और सबसे बड़ा बात मैं धन्यवाद देता हूँ डिजिटल मीडिया को, जो वो गरीब का आवाज़ उठाते हैं और बेधक जैसे आप उठाते हैं और भी है, उनको हम धन्यवाद देते हैं जो हमारी आवाज़ को उठाया और हमारी बात को रखा। अभी तो ऑडियो वायरल है कि हमारी हत्या की साजिश कर चुकी है।
आपके मतलब ऑडियो वायरल हो चुके हैं।
जी, हम ऑडियो वायरल किए हैं कि अगर नहीं करते तो हमको मार दिया जाता, इसलिए हम ऑडियो वायरल किए।
हम्म,
ऑडियो में साफ-साफ बोला जा रहा है कि हमको सभी से बात हो गया है, सभी से बात हो गया तो किससे, तो, अ, जितेंद्र यादव जो मेयर पति है, इसका मंत्री लेसी सिंह का भी नाम उसमें बोला जा रहा है, प्रताप सिंह का भी नाम बोला जा रहा है, पंकज सिंह का भी नाम बोला जा रहा है, बहुत का नाम बोला जा रहा है।
हम्म, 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 हम्म।
तो ये सब मिलकर ग्रुप बनाकर हमारा हत्या कराने का जो षड्यंत्र किया है, जो
कहीं आपको डराने की कोशिश तो नहीं हो रही?
नहीं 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 मैम, ये, ये हम ये नहीं मानेंगे, मजाक नहीं मानेंगे, न डराने की कोशिश। ये लोग का बैकग्राउंड भी जांच कर लिया जाए। मैं आपके चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूं मैम, आप पूछें प्रशासन से, मुख्यमंत्री से पूछें कि जितने भी ऑडियो में नाम है उस आदमी का आप बैकग्राउंड खंगालिए, आप उनको लाइसेंस मुहैया कराए हैं, ए, ए, सामान अथी का, बंदूक का, आज वो अच्छा काम करेगा यहाँ नहीं। जो सच बोलने वाला का आवाज़ बंद करता है, ये लोग अपना मनमानी सत्ता चलाता है ये purnia में। मैं एक ऐसा अशोक ठाकुर उठा हूँ जो आज गरीब का एक रोशनी, ए, मैंने सामने आया है, दिखाई पड़ रहा है कि अब हमको न्याय मिलेगा। तो इसके लेके माफिया लोग फंसने पर आ गए। हमारे आदेश निर्देश ऊपर से हैं, उस पर भी जो है ये लोग दबाया गया, bihar सरकार तो सुना ही नहीं। तो मैं बहुत सा चैनल में मैं डायरेक्ट नीतीश कुमार पर आरोप लगाया हूँ, मुख्यमंत्री पर, कि आप माफियाओं के साथ फोटो खिंचाते हैं। इसका मतलब है आपके आदेश निर्देश पर यहाँ का सारा सरकारी ज़मीन और लोगों का ज़मीन और क्या कहता है आदिवासी का ज़मीन बेईमानी करके आपका सीओ बैठकर जमाबंदी खोल देते हैं और ये झमेला लगाते हैं। ये अनेकों प्रकार की परेशानी हमने इसको चुनौती दिया कि आइए आप जांच कीजिए, हम जांच में सहयोग करेंगे। यहाँ तक कि मैं चैलेंज दिया हूँ कि एक से लेकर चौदह लाख जमाबंदी purnia का अगर सही है, एक भी जमाबंदी ओनली पीस, तो मुझे फांसी दे दीजिएगा, मैं हंसते हंसते चढ़ जाऊंगा। लेकिन ज़मीन का आज जितना भी झमेला है, मैं आपको चुनौती दे रहा हूँ, ऐलान भी कर रहा हूँ कि ना ही तो आपको सरकार इसका सही कर सकता है, ना ही आपका प्रशासन करेगा। क्योंकि ये विधि दर पीढ़ी दर पीढ़ी एक मामला उठते जाता है, गिरते जाता है। आज हमें इतना शक्ति दिया है भगवान कि मैं इस ज़मीन का आज झमेला जो हमेशा के लिए ख़त्म कर सकता हूँ। ये हमारे में शक्ति है। सरकार आवे, हम बता देंगे कैसे ख़त्म होता है।
नीतीश सरकार अपने काम को अंजाम देती है, लेकिन कुछ अधिकारियों, कुछ अधिकारी लोभ में आके पैसे कमाने की चाहत में कहीं ना कहीं आदिवासी हो या आम व्यक्ति हो, उनकी ज़मीन के साथ खिलवाड़ कर जाते हैं। और यही कारण है कि आज ये गुहार लगा रहे हैं, इनका एक ऑडियो वायरल हो रहा है और ये कहते हैं कि इनकी हत्या हो सकती है और हंड्रेड परसेंट हो सकती है। मैं कहना चाहूँगी कि नीतीश सरकार से कि इन पर इनकी ऑडियो की जांच होनी चाहिए। इनके ऑडियो को में अगर कोई धमकी दे रहा है तो उस पर कार्रवाई होनी चाहिए। कहीं ना कहीं ये शख्स आज 7 बेटी का बाप है, वो छोटी-छोटी बच्ची हैं, शायद उन्होंने अपने पिता को सही से देखा भी नहीं होगा, बड़े अभी बड़े हो रहे हैं। तो ये बाप अगर कल को इस दुनिया में नहीं रहता है तो उस 7 मासूम बच्चियों का क्या होगा? तो मैं ये इनसे जानना चाहती हूँ कि, कि कब तक आप ऐसे डरे रहेंगे? क्यों नहीं आपने नीतीश जो हमारे मुखिया हैं उनसे गुहार क्यों नहीं लगाई?
मैम, हम सभी से लगाए हैं। आज आज भी मैं आपके चैनल के माध्यम से भी मैं मांग कर रहा हूँ कि हमको जल्द से जल्द मुहैया कराया जाए, क्योंकि इस जगह में ऐसा है।
आपको सुरक्षा मुहैया कराई जाए।
जी जी जी, सुरक्षा मुहैया कराया जाए हमको सबसे पहले, और हमको सुरक्षा मुहैया कराया जाए और इस पर ऑडियो का जांच करके इसमें जो जो इन्वॉल्व है उसको आप कार्रवाई कीजिए, उचित जो होता है नियमानुसार से।
आखिर कारण क्या है? कारण आपने कहा कि आपके जमीन से रिलेटेड, अब भी चूंकि ये पूरे purnia का मामला है, आप कह रहे हैं कि वो जो खतियान टू है उसमें आपका जमीन निकलता है, ठीक है, लेकिन अब भी ये तो कोर्ट की बातें हैं, कोर्ट में तय होनी है, लेकिन ये भू माफिया आपसे क्यों आपको आपके जान के पीछे पड़े हुए हैं?
इसलिए पीछे पड़े हैं कि ये जो है अभी बहुत माने एकड़ में एकड़ बेचे हैं ये लोग, सब बेच कर जो इतना बड़ा संपत्ति अर्जित।
कौन सा ज-, जमीन एकड़ में बेचा गया है जो आपके पीछे पड़ गए हैं वो लोग?
जिस जिसका ऑडियो में नाम आ रहा है आप उसको खुला चुनौती देते हैं सरकार को कि आप जांच करवा लीजिए, हम जांच में सहयोग करेंगे कि purnia को तहस नहस कौन किया है। उसी का तो आवाज़ उठाए भ्रष्टाचार का, जिसके कारण हमको ये रास्ता से निकालना चाह रहा है। इसमें बड़े बड़े माननीय लोग हैं, छोटा मोटा नहीं है इसमें। मैं छोटा मोटा भी हूँ क्योंकि मैं भी जिला का मालिक हूँ, ज़मीन का वंशज हूँ, मिलिक लाखे राज का।
लेकिन आज आप रोड पे हैं।
रोड पर है क्योंकि सरकार का नीति गलत है। आज आदिवासी को भी देखा जा सकता है भीख मांगने की स्थिति पर है, जबकि उसके पूर्वज का जो है राजा हुआ करता था, उसका जमीन हुआ करता था।
लेकिन आदिवासी की जमीन तो नहीं बिकती है, सुना जाता है कि आदिवासी की जमीन को नहीं खरीदा जाता है, ऐसा सही है या गलत है?
हम लोग का ये बात सही है कि आदिवासी का जमीन हस्तांतरण गैर आदिवासी को नहीं होगा, आदिवासी आदिवासी में ही कर सकता है, ये आदेश है। लेकिन यहाँ तो भाई बेईमान बैठा हुआ है, समझे मैम, तो कुछ भी दीजिएगा तो निगल लेंगे।
एक आदिवासी का मुखिया जो अपने AADIWASI SAMAJ की रक्षा करना चाहता है, ये आदि-, AADIWASI SAMAJ जो लुप्त हो रहे हैं के कगार पे है, जिसको सरकार भी बचाने की एक मुहिम लगा रखी है, लेकिन कहीं ना कहीं आदिवासी, आज हमारे राष्ट्रपति महोदया वो भी राष्ट्रपति हैं, वो भी AADIWASI SAMAJ से बिलोंग करती है, लेकिन आज कहीं ना कहीं purnia में AADIWASI SAMAJ सुरक्षित नहीं है, AADIWASI SAMAJ लुप्त हो रही है, लुप्त होने के कगार पे पहुंच गई है। कहीं ना कहीं bihar सरकार को इस पे जांच करने की आवश्यकता है। तो कहीं ना कहीं AADIWASI SAMAJ आपसे गुहार लगाता है नीतीश बाबू कि आप इनकी रक्षा करें, अब इन ये AADIWASI SAMAJ लुप्त ना हो जाए, ये सुरक्षा आप इनको प्रदान करें।
जी ये देखिए ऑडियो सुन लीजिए मैम।
आप खाली कि जिस दिन होगा अगर कुछ किया तो सीधे एफआईआर होगा और एफआईआर होगा तो फिर बेल भी नहीं असर होगा उसका।
हम्म। हम्म। आ, भैया से भैया से बात कर
हाँ पूरा हाँ, भैया से बात करिए, जज साहब से खुद बात कर लिया हम अपने, बोला कि ठीक है आए तो थाना वाला को बोल दे उठा के लिए आई।
अच्छा,
और यहाँ से तो नहीं है वही बेल होगा, छह महीना लसक जाएगा मामला, छह महीना जेल में रहेगा तो फिर हम जेलों में उसका उम, करवा देंगे पूरा, सबको बोल देंगे कि साले इसको जितना लाठी मारना मारो माता चोद को, और हम देंगे पचास हजार लाख रुपया, अंदरों में गाय फड़वा देंगे उसका।
आ, ग- हम्म, हम्म,
लेकिन अभी, अभी जब तक फिर दोबारा कुछ नहीं कर रखा है कि नीतीश सिंह से भी बात हुआ है, सबसे बात हुआ है हमको, भोला सिंह से बात हुआ, संजय वो जो है चचा जो है जिसको चचा बोलते हैं उससे बात हुआ, मैं संतोष चाचा से, सबसे बात हुआ, पंकज सिंह से बात हुआ मेरा।
हम्म, हम्म,
पंकज सिंह बोला कि जिस दिन आएगा हमको बुला लेना, तो एकदम हम पहले पहुंचेंगे।
अच्छा, आ,
कहानी सब जगह उसका ये कर देगा। संजय भैया को हम बोल दिया भैया ऐसा प्रॉब्लम करता तो तुरंत डिस्ट्रिक्ट जज से बात करवा दिए मैं हमको बोले तुम जाके भेंट कर लो। हम गए भेंट करे, बोले क्या मामला है ऐसा बोले सर जो वही लड़का उसका दो चार को वीडियो सब दिखा दिए।
हम्म। अच्छा।
दिखा दिए तो बोला वो अच्छा इसके बारे में भी हम लोग को खबर आया है, लेकिन अभी तक इसके डायरेक्ट इस पे एफ I R नहीं हुआ, इसीलिए हम लोग भी अभी कुछ नहीं कर रहा है।
हम्म। अच्छा। ओ।
डायरेक्ट उस पर एफ I R नहीं हुआ है अभी तक, मतलब नहीं समझा।
हाँ समझ गए, कोई कोई आगे चढ़ के एक पब्लिक नहीं किया है।
नहीं किया। हाँ तो हमको बोला कि अगर आपको करना है तो आप कर दीजिए, हम थाना वाले से बोल के उसको उठवा देते हैं। हम बोले कि नहीं सर अभी हमको भी परेशानी नहीं किया, हम क्या करेंगे।
अच्छा।
मान लो अगर देखो एक बात तरीका का बात है, हमको तो डायरेक्ट अभी अभी नहीं ना कुछ किया है, तो अभी मान लो वो आगे
हाँ सही बात। नहीं नहीं नहीं। हाँ।
जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये शख्स है और मैं इस ऑडियो की जांच कराने की मांग कर रही हूँ।
बोला।
ये कहीं ना कहीं एक साजिश है और इस साजिश में कौन शामिल है मैं ये नहीं कहती। ये एक ऑडियो है, इस ऑडियो की सत्यता कितनी है ये सोचने वाली बात है। इसकी, इस ऑडियो की जांच होनी चाहिए, जो व्यक्ति इसमें बात कर रहे हैं उसकी जांच होनी चाहिए। ये कहीं ना कहीं किसी न किसी को फंसाने की साजिश भी हो सकती है और कहीं ना कहीं bihar सरकार को बदनाम करने की भी साजिश हो सकती है। आप देख सकते हैं कि ये शख्स आज कितना आक्रोश है इसके अंदर। ये आक्रोश क्यों है? कहीं ना कहीं इनका ही जमीन किसी ने छीन लिया, छीन लिया यानी कि bihar सरकार में रहते हुए जो भी भूमाफिया हैं आज इसके जान के पीछे पड़े हुए हैं और इनकी ऑडियो वायरल हो रही है। उस ऑडियो में जो शख्स है उस पे जांच होनी चाहिए, उस, उसको घर से उठा करके उसकी ऑडियो की जांच होनी चाहिए। आखिर में उस शख्स ने ऐसा बयान क्यों दिया, क्या कारण है? अगर कल को इनकी हत्या हो जाती है तो क्या वो शख्स जो ऑडियो में बोल रहा है कि हम अभी तक मेरे पास नहीं आया, जिस दिन अकाउंट में पैसा चला जाएगा तो क्या करोगे? मरवा दोगे, एक समाज सेवी को मरवा दे दोगे, क्योंकि इनके पास सत्ता नहीं है, इनके पास वो बंदूकें नहीं है, उनके पास वो आ, चार बॉडी गार्ड नहीं है, ये सिर्फ गरीबों का मसीहा बने हुए हैं। शायद इसीलिए ये निहत्था व्यक्ति है जो आप इसको मरवा देंगे। बताइए,
देखिए मैम, मैं ऑडियो में सुना जा सकता है और मैं मैं किसी मकसद से मैं किसी को फंसाने का प्रयास नहीं करता हूँ, ना किसी से उलझता हूँ। जो सत्यता है मैं सत्य बोलने के लिए बाध्य हूँ, यहाँ भी हो या न्यायालय में।
आपने अभी तक किसको, आपने अभी तक किसको किसको लिखित दी है?
अभी मैं थाना प्रभारी को पहले दिया हूँ, ठीक है, थाना प्रभारी को दिया, अभी एसपी साहब को भी देने जाएंगे कल, या डाक द्वारा भी भेजेंगे, क्योंकि हमको खतरा, हम डाके से भेजेंगे।
अच्छा। अच्छा, नहीं, आप ऑनलाइन भी आप दे सकते हैं।
हाँ, वही ऑनलाइन ही भेजेंगे। तो मैं बता देना चाहता हूँ कि हमको डर इसलिए बन गया है कि जब उसमें ऑडियो में कहा जा रहा है कि एक बिट्टू सिंह नाम का व्यक्ति को आ, लेसी मैम वो लड़का कह रहा है सचिन भगत कि उनको ठंडा कर दिए, तो ठंडा शब्द एक होता है कि मार के जला के राख ठंडा कर दिए हैं कि कोल्ड स्टोर में रखे हैं बर्फ़ में, ये शब्द उन्हीं से पूछा जाए।
हाँ। हाँ, हाँ, हाँ,
और मैं लेसी मैम का नाम नहीं लेता हूँ, न लेना चाहता हूँ, लेकिन उस ऑडियो में जो कह रहा है मैंने तो जांच हो, हाँ जांच हो
आप चाहते हैं कि उस ऑडियो की जांच होनी चाहिए, आपकी आपको सुरक्षा मिले।
जी। तो मैं purnia में जो ये सब क्राइम उराइम होता है जो भी अभी हो रहा है, हम भी डर गए, जैसे केहाट थाना को बड़ा गोली मार दिया है।
डर गए हैं आप, डरे हुए हैं। बिल्कुल।
तो मैं ये जानना चाह रहा हूँ कि कौन ऐसा शख्सियत है जो किसी को भी क्रिमिनल बना देता है, किसी को भी ठंडा कर देता है, किसी को भी मौत के घाट उतार देता है। क्या पावर सत्ता किसी को मिल जाने से ऐसा कर, काम भी कर सकता है? ये हम जानना चाहते हैं। और बिट्टू सिंह का भी जो है ये जो बात बोला जा रहा है, मैं मांग करता हूं कि उसके साथ भी तो नाजायज नहीं हुआ, क्योंकि मेरे नाजायज करने का वो ऑडियो वायरल हुआ, उसका भी नाम बोला जा रहा है कि उसको ठंडा कर दिए हैं। अब अशोक ठाकुर क्या चीज़ है, मंटू ठाकुर क्या चीज़ है, समझे मैम? इसलिए मैं इस बात को क्लियर किया हूं कि तमाम जितने का नाम मैं नहीं ले रहा हूं, अगला ले रहा है, ये ऑडियो वायरल है और कह रहा है कि बात हो चुका है, वो लोग इतने ठो बोला है तुम चुप रहो, तुमको कुछ नहीं करना है, अकाउंट में पैसा जाएगा उसको मार देगा।
अभी तक आपने एक बात कही थी कि आपकी ज़मीन है purnia में, ठीक है?
जी।
तो उस ज़मीन जब आपकी है तो उस ज़मीन पर आपने भारत सरकार को भी लिखित दी है, ठीक है?
जी। जी।
आपने सुप्रीम कोर्ट में भी पीआईएल दा, दायर किया है, तो उसकी उसके जांच की कार्रवाई पूरी हुई है या फिर रुकी हुई है?
जी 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 सभी को दिया हुआ। देखिए, वहाँ से जैसे प्रधानमंत्री को हमने लिखा, प्रधानमंत्री का मैं शुक्रगुजार हूँ कि वो तत्व अपना काम करके वहाँ से bihar सरकार को कह दिया गया कि आप जो है CBI investigation in the land scam Purnia district जांच करवाइए, अशोक ठाकुर का क्या मामला है, ये इनको जांच मांगा, हमने आदेश दिया, आप bihar सरकार अपने स्तर से देखिए करिए और हमको जानकारी। तो अब वो क्या कर रहे हैं हमको तो अभी तक जानकारी नहीं मिले हैं।
फिर आपने कंप्लेन क्यों नहीं दी अभी तक?
कंप्लेन तो बार बार किया हूँ पीएमओ में, कम से कम हमको प्रधानमंत्री दस बारह को लेटर भेजे हैं हमको कि हम भेज दिए हैं bihar सरकार को, कार्रवाई हो रही है। और जब बाद में हम एक बार बात किए हैं पीएमओ से वहाँ ऊपर में, तो बोला गया कि, कि आपका जो आवेदन भेज दिया गया है, कार्रवाई चल रही है। तो bihar सरकार का जो मुख्य सचिव है, जिनके नाम से प्रधा प्रधानमंत्री भेजे थे, वो कहीं ना कहीं जो है दाब कर इस मैटर को दाब दिया गया है और bihar में किसी प्रकार का जांच चल रही कि नहीं चल रही है हमको इन्फॉर्मेशन अभी तक नहीं दिया गया है। बल्कि हमको लगता है कि मैं मुँह
आपने फिर इस चीज़ के लिए पीआईएल दायर क्यों नहीं किया कि अभी तक मेरी का, कार्रवाई को क्या हो रहा है, मुझे इस बारे में जानकारी नहीं मिली।
जी जी, मैं करता चला आया हूँ, आरटीआई मारा हूँ, सारा कर्म किया हूँ, मैं विधि सम्मत चलता आया हूँ अभी तक, जिसके एवज में bihar सरकार का मुख्य सचिव वगैरह वगैरह का भी मैं नाम दिया हूँ कि ये, ये जितना भी घोटाला हो रहा है, जितना भी मर्डर हो रहा है, ये बैठकर आप करवाते हैं। मुख्य सचिव जी आप सुधार करवाए कार्य संस्कृति और जमीन संबंधी जो है राजस्व जो है आपका bihar सरकार का मुख्य स्रोत है और उस पर आप लगाम लगाइए। जो माफिया लोग अवैध उगाई कर रहा है और गरीबों लोगों को हक मार रहा है, जो गरीब को ज़मीन देने का बात है, यहाँ आकर गुंडा मोबाइली स्माइकर दारू वाला सबको बसा रहा है धुने और उसके आड़ में ये लोग अपना रोटी सेकते हैं। और जो गलत मैंने गलत का विरोध करता है वो अशोक ठाकुर के जैसा उनको जो है फंसाने की मारने की साजिश करता है। और ऑडियो में सुना जा सकता है कितने को ठंडा दिया है। तो एक बिट्टू सिंह बेचारा नाम आया है, उनका भी जांच कर ले कि बेचारा बिट्टू सिंह अपराधी है कि इनको भी ठंडा करने के लिए फंसाए हैं, क्योंकि ये लोग फंसाने का बात बहुत ज़्यादा बोल रहे हैं, मरवाने का ये लोग का गैंग है, इसलिए इसका जांच होनी चाहिए, सीबीआई जांच होनी चाहिए।
जैसे कि इनका कहना है कि सीबीआई जांच होनी चाहिए, इनको सुरक्षा मिलनी चाहिए। इन्होंने अभी तक थाना प्रभारी को इन्होंने आवेदन दे दिया है और ये आवेदन यहाँ के पुलिस अधीक्षक को दिया दिया जाएगा ऑनलाइन।
हम्म, पहले थाना थाना कार्रवाई नहीं करेगा तब ना।
पहले थाना जब कार्रवाई नहीं करेगी तो कहीं ना कहीं यहाँ के पुलिस अधीक्षक हैं, मैं दिखाना चाहूँगी, इनको भी इन्होंने एक लेटर लिखा है आवेदन।
हम्म, यहाँ लीजिए ना,
और इसके बाद कहाँ कहाँ आपने लिखा है, ये थाना को इन्होंने दे दिया है।
थाना लीजिए।
पुलिस अधीक्षक महोदय purnia, सदर purnia को भी इन्होंने अभी आवेदन लिखी है, दिया नहीं है, ऑनलाइन ये देने जा रहे हैं। और मैं पुलिस अधीक्षक सदर थाना purnia से निवेदन करती हूँ कि इनकी सुरक्षा बढ़ाई जाए और कहीं ना कहीं इनकी जान की जान का खतरा है। उस ऑडियो के आधार पर उस ऑडियो की जांच होनी चाहिए। जब यहाँ एक थाना सुरक्षित नहीं है, थाना का पदाधिकारी सुरक्षित नहीं है, उसको गोली मार दिया जाता है, तो ये ये गरीब का मुखिया, एक आदिवासी कैसे सुरक्षित हो सकता है? सरकार से आग्रह करूंगी कि अपने समाज के एक बच्चे को बचा लीजिए। ये आज कहीं ना कहीं मौत के साये में जीने को मजबूर है। पता नहीं आज ये हमसे बात कर रहा है, कल रहे या ना रहे, लेकिन अगर आप चाहेंगे तो इन AADIWASI SAMAJ की सुरक्षा प्रदान करेंगे। माननीय नीतीश कुमार जी से आग्रह करती हूँ कि इस वीडियो को आप देखें और जितने भी लोग purnia नहीं पूरे भारत के लोग अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इनकी रक्षा हो पाए, इनकी जान की रक्षा हो पाए और AADIWASI SAMAJ जो आज लुप्त हो रहा है, लुप्त होने के कगार पे है, उनकी सुरक्षा की जिम्मेवारी bihar सरकार की बनती है और वो, वो सुरक्षा तब हो सकती है जब आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। तो deswanews में फ़िलहाल अभी तक के लिए इतना ही। बने रहिए deswanews के साथ और deswanews के जितने भी तमाम दर्शक हैं इस न्यूज़ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि इनकी जान बच सके। धन्यवाद।
सिर्फ खबर दिखाना deswanews का मकसद नहीं, deswanews की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। deswanews पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।